स्टूडेंट्स हैं जिनको एग्ज़ाम देने जाना है अभी कुछ दिनों में, उनको किन बातों का ध्यान रखना है एग्ज़ाम सेंटर जाने से पहले, क्या क्या चीज़ उनको लेके जाना है जिससे उनको एग्ज़ाम देने में कोई दिक्कत ना हो, उन सब बातों को यहाँ पे हम क्लियर करेंगे। तो एग्ज़ाम सेंटर आपको कम से कम तीन डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है। उन तीन डॉक्यूमेंट को हम यहाँ पे देखेंगे और उन डॉक्यूमेंट को हम यहाँ पे डाउनलोड भी करेंगे और डाउनलोड करने के बाद आपको प्रिंट आउट निकलवाना है और अपने पास रखना है, उसे ले जाना है। तो सबसे पहले आप nios की वेबसाइट पे आएंगे, ये सर्च बार में nios टाइप कर लेंगे। स्टूडेंट लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। लॉगिन करने के लिए लॉगिन बाय रेफरेंस नंबर और एनरोलमेंट नंबर पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको रोल नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है और कैप्चा डाल के लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद अपने डैशबोर्ड में आ जाओगे आप। यहाँ से आपको दो डॉक्यूमेंट को डाउनलोड करना है। पहला, आपको सबसे पहले अपना ये हॉल टिकट को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। ये पब्लिक एग्ज़ाम में आओगे तो हॉल टिकट का लिंक मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ये आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपका रोल नंबर और हॉल टिकट में आप देखोगे तो hall ticket for theory exam, इस पर ही आपको क्लिक रहने देना है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ आपके सामने हॉल टिकट आ जाएगा, ठीक है। इस हॉल टिकट को आपको डाउनलोड करना है और ये प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको प्रिंट पर क्लिक करना है। पहले प्रिंट पर क्लिक करने के बाद इसको सबसे पहले पीडीएफ में सेव कर लेना है और सेव करने के बाद आप सेव करने के बाद ये मोबाइल में सेव हो चुका है। सेव करने के बाद आपको साइबर कैफ़े जाना है, इसकी प्रिंट आउट निकलवानी है, ठीक है। और इसी हाई हॉल टिकट में आपको एग्ज़ाम की टाइमिंग बताई जा रही है, जैसे कि ट्वेल्थ क्लास का आप देख पा रहे होंगे कि ढाई बजे ढाई बजे से साढ़े पाँच बजे तक के बीच में है, ठीक है। एग्ज़ामिनेशन सेंटर आपको आधा घंटा पहले पहुंचना है। अगर आपका एग्ज़ाम में अभी एग्ज़ाम देने जाने में दो तीन दिन रह रहा है तो सबसे पहले आप अपने एग्ज़ाम सेंटर जाकर आप देख पाओ, देखा हो जाके कि वहाँ पे कैसा माहौल है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आप वहाँ पे टाइम से पहुँच जाना, ठीक है। यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि आपको ना तो मोबाइल लेके जाना है, कैम ना तो कैमरा लेके जाना है, ना तो बैग लेके जाना है। अगर आप बैग लेके जाओगे तो आपको बाहर ही जमा करवा देंगे, तो बैग आप ले ले जा सकते हो मेरे हिसाब से। और आपको डॉक्यूमेंट में एक तो ये हो गया, दूसरा आपको आइडेंटिटी प्रूफ लेके जाना है। आइडेंटिटी प्रूफ में आधार कार्ड बेस्ड है, ठीक है, वो सब में मतलब कि चल जाता है, वैलिड होता है, तो आप आधार कार्ड ले जाना, ठीक है। तीसरा आपको आपको आई कार्ड लेके जाना है, ठीक है। यहाँ पे आप बैक आओगे तो आई कार्ड भी आपको मैं डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। ये आप देखोगे, ये प्रिंट वाले ऑप्शन में आओगे, यहाँ पे आई कार्ड आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है, ये आपके सामने आई कार्ड आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने आपको बताया हॉल टिकट एक आप प्रिंट करवा लेना है, आई कार्ड को भी प्रिंट करना है, ठीक है। अगर प्रिंट नहीं है तो प्रिंट आउट निकलवा लेना, अगर है तो बहुत अच्छी बात है। आई कार्ड को और हॉल टिकट को और आधार कार्ड को, ये तीन डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना ही जाना है, वरना आपको एग्ज़ाम सेंटर में एंट्री नहीं मिलेगा। ये साफ साफ इन्होंने क्लियर कर रखा है अपने नोटिफिकेशन में भी और हॉल टिकट पे भी आपको बताया गया है। एग्ज़ाम सेंटर आपको एग्ज़ाम से आधा घंटा पहले पहुंचना है, ठीक है। वहाँ पे आपको सभी अपने डॉक्यूमेंट दिखाना है और डॉक्यूमेंट दिखाने के बाद आपको एंट्री मिल जाएगी, ठीक है। और एक बात कि अगर आप टाइम में टाइम से थोड़ा सा भी लेट होगे तो ये एंट्री नहीं लेंगे, ये इन्होंने हॉल टिकट पे लिख रखा है, ठीक है। तो मैंने आपको डॉक्यूमेंट बता दिया है। एग्ज़ाम कब है दसवीं क्लास का आप लोग देख लेना, मैं बारहवीं का बता रहा हूँ आपको, दसवीं क्लास का भी देख लेना। आई थिंक मेरे हिसाब से इसी इसी टाइम पे होगा, पर एक एक बार आप कंफर्म ज़रूर कर लेना, ठीक है। तो एक बारी मैं आपको रिपीट कर देता हूँ, तीन डॉक्यूमेंट लेके जाना है, एक तो आधार कार्ड, हॉल टिकट और आई कार्ड, ये तीन लेके ज़रूर जाना है, नहीं तो एंट्री नहीं देंगे लोग, ठीक है। मोबाइल वगैरह आप लेके जाओगे, बैग वगैरह तो अपने रिस्क पे लेके जाना, ठीक है, वो बाहर ही जमा कर लेंगे, आप लोग समझदार हो, ठीक है। और एग्ज़ाम की टाइमिंग बारहवीं क्लास की ढाई से साढ़े पाँच के बीच का है, इवनिंग में है, ठीक है। इन सब बातों का ध्यान रखना। और एग्ज़ाम सेंटर आपको आधा घंटा पहले पहुंचना है। तो आई होप कि आप सब समझ गए होंगे। आप सभी को आपके एग्ज़ाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए, ठीक है। और ये सोच के चलिए कि बस हो जाएगा, तो एग्ज़ाम भी आपका अच्छे से निकल जाएगा। एक बारी अगर आप एग्ज़ाम आने में अभी देने में दो तीन दिन रह रहे हैं तो आप अपने एग्ज़ाम सेंटर एक बार चले जाना, घूम के आ जाना, वहाँ से आपको पता चल जाएगा माहौल कैसा है, उसके अकॉर्डिंग आप अच्छे से जा सकते हो और अच्छे से अपना अपने हिसाब से एग्ज़ाम को अटैम्प्ट कर सकते हो। तो वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही अपडेट के लिए।